क्या मेथी का पानी त्वचा के लिए अच्छा है? हाँ, मेथी का पानी त्वचा के लिए लापकारी हो सकता है. एक शोद में जिक्र मिलता है कि इसके इस्तमाल से जुर्या, ब्लाक हेज, इंपल्स, ड्राइनेस और रैशेज जैसे त्वचा संबंधी समस्याओं से बचाव में मदद हो सकती है. क्या वजन बढ़ाने के लिए मेथी का पानी अच्छा है? वैसे तो मेथी के पानी का उप्योग वजन कम करने के लिए जाना जाता है, लेकिन इसका इस्तमान वजन को बढ़ाने के लिए भी किया जा सकता है. दरसन एक शोद में इस बात का जिक्र मिलता है, कि मेथी के बीज का सेवन भूख ना लगने की समस्या को ठीक करने में सहायक हो सकता है. इस तरह मेथी के पानी का सेवन भूप को भैतर कर काफी हद तक वजन बढ़ाने में मदद कर सकता है क्या मैं मेथी का पानी रोज पी सकता हूँ? जी हां, सीमित मात्रा में रोजाना सुबह मेथी के पानी को पिया जा सकता है वहीं लेक में जैसे की पहले ही बताया जा चुका है कि सीधे तौर पर मेथी के पानी से जुड़े शोद का अभाव है इसलिए एक बार चिकित सक्से परामर्श जरूर ले मेथी को कितने समय तक पानी में भिगोना चाहिए? मेथी के दाने को करीब 12 घंटे तक भिगो कर रखना चाहिए इसे रात भर भिगो कर सुबह चान के इसके पानी को सेवन करना चाहिए मेथी भिगो कर खाने के फाइदे क्या हो सकते है? मेथी भिगो कर खाने के फाइदे अनेख है यह मदुमेव कोलेस्ट्रॉल की समस्या से राहत दिलाने के साथ ही पाचन की समस्या को भी ठीक कर सकता है अगर आप सोच रही है कि सुबा खाली पेट मेथी का पानी पीने से क्या होता है तो आपको बता दे कि इससे वजन कम करने में मदद मिल सकती है मेथी कौन सी बीमारी में काम आती है मेथी के सेवन से हरदय रोग में लाब मिलता है पेट के रोग में मेथी के सेवन से लाब प्राप्थ होता है मेथी के सेवन से कब्स का इलाज किया जा सकता है मेथी के आउशधी वगोन से उल्टी रोग सकते है मेथी का पानी पीने से क्या नुकसान है? मेथी पानी के अधिक उप्योग से दस्त, मतली और पाचन तंत्र से संबंधित नुकसान हो सकते हैं इससे कुछ लोगों को चक्कर और सिर्दर्ध की समस्या भी हो सकती है अधिक मात्रा में मेथी के पानी का सेवन करने पर निम्न रक्त चाप का जोखिम पुत्पन्न हो सकता है